Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि अब किसानों को भी तीन हज़ार रुपये महीना की पेंशन मिलेगी और इसका आवेदन आप कैसे कर सकते हैं और कैसे आपको तीन हज़ार रुपये महीना की पेंशन मिलेगी। जी हाँ साथियों, अगर आप एक किसान हैं तो आपके लिए भी बड़ी अच्छी खुशखबरी, क्योंकि केंद्र सरकार अब आपको भी पेंशन देगी और तीन हज़ार रुपये महीना का यह पेंशन किसानों को मिलेगा। लेकिन यह पेंशन कैसे मिलेगा और इसके लिए आपको क्या करना होगा, कैसे आवेदन करना होगा, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो अगर आप एक किसान हैं तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि किसानों को तीन हज़ार रुपये महीने की पेंशन कैसे मिलने वाली है। सरकार किसानों के लिए कई हितकारी योजनाएँ चलाती है। इन योजनाओं से किसानों को सीधा फायदा पहुंचता है। सरकार किसानों के लिए एक पेंशन योजना चला रही है जिसका नाम प्रधानमंत्री kisan mandhan yojana है। इस योजना के लिए किसानों को मात्र पचपन रुपये देने होते हैं और उन्हें साठ साल की उम्र कर पार करने के बाद हर महीने तीन हज़ार रुपये की पेंशन के तौर पर दिए जाते हैं। देखिए, यह यो जो योजना है वह kisan mandhan yojana है, जिस योजना में आपको मात्र पचपन रुपये महीना जमा करने होते हैं और पचपन हज़ार रुपये पचपन रुपये जमा करने के बाद आपको साठ वर्ष की उम्र होने के बाद तीन हज़ार रुपये की पेंशन सरकार की तरफ से मिलती है। दोस्तों, हर महीने आपको पचपन रुपये का प्रीमियम भरना होगा। केंद्र सरकार ने साल 2019 में प्रधानमंत्री kisan mandhan yojana की शुरुआत की थी। सरकार का उद्देश्य है कि छोटे सीमांत किसानों को आर्थिक लाभ पहुंचाना था। 18 वर्ष से लेकर के 40 साल की उम्र तक के सभी किसान इस योजना का लाभ ले सकते हैं। अलग अलग उम्र के पड़ाव के हिसाब से अलग अलग प्रीमियम आपको भरना पड़ता है, जो पचपन रुपये से लेकर के दो सौ रुपये तक होता है। साठ साल की उम्र होने के बाद योजना में सूचीबद्ध किसानों को हर महीने पेंशन के तौर पर तीन हज़ार रुपये मिलते हैं। अगर इस योजना का लाभ ले रहे किसान की किसी कारण से मृत्यु हो जाती है तो फिर उसकी पत्नी को हर महीने इसकी आधी पेंशन यानी कि पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं। देखिए, अगर किसी कारणवश किसान की मृत्यु हो जाती है तो उसकी पत्नी को हर महीने आधी पेंशन मिलेगी, यानी कि पंद्रह सौ रुपये की पेंशन मिलेगी। और इसमें आप पचपन रुपये से लेकर के दो सौ रुपये तक हर महीना जमा कर सकते हैं। और इसमें जो आपकी उम्र है वह अट्ठारह वर्ष से लेकर के चालीस वर्ष के बीच होनी चाहिए और साठ वर्ष की उम्र के बाद आपको तीन हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है। कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे? देखिए, इस योजना का लाभ लेने के लिए सबसे पहले किसानों को योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके बाद किसानों को लॉगिन करना होगा। इसके बाद योजना के लिए मांगी गई सभी जानकारी इसमें आपको दर्ज करनी होगी। फिर ओटीपी जनरेट कर क्लिक करने के बाद आपको ओटीपी आने पर उसे दर्ज करना होगा। इस पूरी प्रक्रिया के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। आपकी आवेदन की जो प्रक्रिया है वह पूरी हो जाएगी। देखिए, अगर आप प्रधानमंत्री kisan mandhan yojana में अपना आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें आप बैंक में जाकर भी अपना आवेदन कर सकते हैं, या फिर आप अपने नज़दीकी कंप्यूटर सेंटर यानी कि सीएससी सेंटर में जाकर भी इसमें आवेदन करना कर सकते हैं और यही सबसे आसान तरीका होगा। तो अगर आप भी साठ वर्ष की उम्र के बाद पेंशन लेना चाहते हैं तीन हज़ार रुपये की और आप एक किसान हैं तो आप प्रधानमंत्री kisan mandhan yojana के साथ जुड़ सकते हैं और साठ साल के बाद आपको तीन हज़ार रुपये की पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी और इसमें आप पचपन रुपये से लेकर के दो सौ रुपये महीना तक जमा कर सकते हैं। तो साथियों, यही थी जानकारी कि कैसे किसानों को तीन हज़ार रुपये महीना की पेंशन मिलने वाली है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, Comment जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।